नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. हमें शिवलिंग का अर्थ आज तक बिल्कुल गलत बताया गया है। दरअसल अक्सर लोग कहते हैं कि शिवलिंग में जो लिंग शब्द है इसका अर्थ होता है प्राइवेट पार्ट। किसका प्राइवेट पार्ट? shiv ling. ज्ञान के अभाव में लोगों ने शिवलिंग की आकृति के आधार पर इसे स्त्री और पुरुष यानी शिव और शक्ति की जनेन्द्रिया समझ लिया, जिससे इस संसार की उत्पत्ति होती है। लेकिन वास्तव में शिवलिंग में लिंग या योनि का अर्थ प्राइवेट पार्ट होता ही नहीं है। दरअसल इतने सालों से हमें केवल गुमराह किया गया है। सनातन धर्म को आघात पहुंचाने और सनातन संस्कृति को तबाह करने के उद्देश्य से हमारे वेदों, पुराणों और शास्त्रों के वास्तविक अर्थ को बदलने का प्रयास किया गया और शब्दों के वास्तविक अर्थ को रूपांतरित कर दिया गया। यह किया किसने? मुगलों और अंग्रेजों ने। मुगलों और अंग्रेजों द्वारा किए गए इसी अर्थ के अनर्थ को हम पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ाते गए और ये अधूरा ज्ञान और ये अफवाहें, ये गलतफहमियां हमारे साथ आज तक चली आ रही हैं, जहां हम शिवलिंग के वास्तविक अर्थ को भी भूल गए और हम इतने मूर्ख निकले कि हमने शिवलिंग में लिंग के अर्थ को प्राइवेट पार्ट समझ लिया। ये अपने आप में ही भगवान शिव का अपमान है। दरअसल शिवलिंग में जो लिंग शब्द है इसका अर्थ होता है प्रतीक या चिन्ह। अगर हम हिंदी के व्याकरण में जाएं तो हिंदी के व्याकरण में स्त्रीलिंग और पुल्लिंग आते हैं। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का अर्थ स्त्री और पुरुष के प्राइवेट पार्ट नहीं होते हैं, जबकि स्त्रीलिंग का अर्थ होता है स्त्री का प्रतीक और पुल्लिंग का अर्थ होता है पुरुष का प्रतीक। यानी लिंग शब्द का अर्थ हुआ प्रतीक या चिन्ह। उसी प्रकार शिवलिंग का अर्थ प्राइवेट पार्ट नहीं होता है। शिवलिंग का अर्थ होता है भगवान शिव का प्रतीक। शून्य आकाश, अनंत ब्रह्मांड और निराकार महापुरुष का प्रतीक होने के कारण इसे शिवलिंग कहा गया है। स्कंद पुराण में भी कहा गया है कि आकाश स्वयं में लिंग है। वातावरण सहित घूमती धरती और अनंत ब्रह्मांड का अक्ष ही लिंग है, यानी कि धरती सहित यह समस्त ब्रह्मांड शिवलिंग पर ही टिका हुआ है। और आप इस फोटो में भी देख सकते हैं, ये जो हमारे यूनिवर्स की इमेज है ये नासा द्वारा जारी की गई है। यानी नासा भी मानता है कि यूनिवर्स इस आकार का दिखता है और जिस आकार का यूनिवर्स दिखता है उसी आकार का शिवलिंग भी है। सरल शब्दों में कहें तो शिवलिंग की आकृति ही हमारे ब्रह्मांड की आकृति है और इसे विज्ञान ने भी माना है। वायु पुराण के अनुसार प्रलय काल में हर महायुग के पश्चात पूरा संसार इसी शिवलिंग में मिल जाता है और फिर संसार इसी शिवलिंग से सृजन होता है। इसलिए ब्रह्मांड की समस्त ऊर्जा का प्रतीक शिवलिंग को माना गया है और भगवान शिव का निराकार रूप ही है शिवलिंग। शिवलिंग को अनंत भी कहा जाता है, यानी कि जिसका ना कोई अंत है और ना ही कोई प्रारंभ है। जो अनंत है वही शिवलिंग है, यानी भगवान शिव का निराकार रूप ही शिवलिंग है। शिवलिंग को प्रकाश स्तंभ, अग्नि स्तंभ, ऊर्जा स्तंभ और ब्रह्मांडीय स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। ब्रह्मांड दो चीजों से बना है, पदार्थ और ऊर्जा। विज्ञान भी पदार्थ और ऊर्जा को मानता है और हमारा जो ये शरीर है, ये शरीर पदार्थ है और हमारी आत्मा ऊर्जा है। इसी प्रकार भगवान शिव पदार्थ और शक्ति ऊर्जा का प्रतीक बनकर ही शिवलिंग कहलाते हैं। भगवान शिव और माता पार्वती के आदि अनादि एकल रूप का चित्रण भी है शिवलिंग। वास्तव में इस पूरे ब्रह्मांड की, इस पूरे यूनिवर्स की जो ठोस और ऊर्जा है, वो सभी शक्तियां शिवलिंग में समाहित है और शिवलिंग की आकृति ही हमारे ब्रह्मांड की आकृति है, जिसे विज्ञान भी मानता है, नासा भी मानता है। नासा ने जो इमेज जारी की थी इस यूनिवर्स की, वो शिवलिंग जैसी ही है। इसलिए शिवलिंग को कहा गया है the universe is the symbol of Shivling. लेकिन लोगों ने शिवलिंग का गलत मतलब ही निकाल लिया और ये अर्थ का अनर्थ पीढ़ी दर पीढ़ी अभी भी आगे बढ़ रहा है और हमारे आराध्य भगवान शिव के प्रतीक शिवलिंग के अर्थ को गलत तरीके से बताया जा रहा है ताकि लोग इस पर हंसे, हमारे सनातन का मजाक उड़ाएं। इस वीडियो को लोगों के साथ शेयर करें ताकि लोगों को भी शिवलिंग का वास्तविक अर्थ पता चल सके और उनको भी पता चल सके कि वास्तव में शिवलिंग का अर्थ प्राइवेट पार्ट यानी जनेन्द्रिया नहीं होता है। शिवलिंग का अर्थ होता है भगवान शिव का प्रतीक। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि जो भी वीडियो में सनातन धर्म से जुड़ी बनाऊं उसकी अपडेट और नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। धन्यवाद।